हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel maths masti पर। दोस्तों मैं हूं विपिन यादव और चलिए Reasoning स्टार्ट करते हैं। और मैं डेली आपको 10 बजे Reasoning का क्लास दूंगा और शाम के 5 बजे मैथ का क्लास, ठीक है। ये वीडियो अपलोड होगा। हम लाइव इसलिए नहीं आते कि लाइव में बहुत ज़्यादा समय बर्बाद होता है आपसे बात करने में। हम डायरेक्ट वीडियो बनाते हैं और आपके लिए अपलोड कर देते हैं, तो बने रहिएगा। आज हम आपको पढ़ाने वाले हैं पदों का अनुक्रम। ये सारे एग्जाम में पूछे जाएंगे, चाहे एसएससी का हो, बैंक का हो, रेलवे का हो, ये या पुलिस का एग्जाम हो, तो किसी भी स्टेट के पुलिस का, तो ये इससे पूछा जाता है। ध्यान दीजिएगा, इसमें बड़ा छोटा, आगे पीछे, भारी हल्का का चर्चा होता है। तो दोस्तों ऐसे सवालों को बनाने के लिए सीधा सीधा अपनाना है कि देखिए, अगर पांच आदमी है उसमें से कहेगा कोई बड़ा है, कोई छोटा है, कोई उससे कोई छोटा है, तो जो बड़ा होगा उसको ऊपर लिखिए, जो छोटा है उसको नीचे लिखिए, सिंपल ऐसे लिखिए। जैसे सवाल कैसा होता है मैं पहले ये दिखा देता हूं ताकि आपको ये लग जाए कि भाई पढ़ने वाले हम क्या है। तो देखिए, जैसे सवाल एक सिंपल आपके सामने है। ये प्रश्न क्या कहता है? कहता है कि रोहित प्रकाश से लंबा है लेकिन संतोष से छोटा है, चंदन शशांक से छोटा है और शशांक प्रकाश जितना लंबा नहीं है। यदि यह सभी अपने ऊंचाई के अनुसार एक पंक्ति में खड़े हों तो मध्य में कौन होगा, यानी बीच में कौन होगा, ये पूछता है सवाल। ऐसे सवाल को बनाने के लिए हमेशा जो बड़ा है उसको ऊपर लिखिए, छोटा वाला को नीचे लिखिए, ठीक है। भारी हल्का का भी चर्चा होगा तो भारी वाला को ऊपर लिखिएगा, हल्का वाला को नीचे लिखिएगा। किसी पार्टी में पांच आदमी आएगा, कोई पहले पहुंचेगा, कोई बाद में पहुंचेगा। ऐसी स्थिति में आप हमेशा यही काम करिएगा कि पहले पहुंचने वाले को ऊपर लिख लीजिएगा, बाद में पहुंचने वाले को नीचे लिख लीजिएगा, ठीक है। क्लास में घंटियां लगेगी कि पांच विषय पढ़ाए जाने हैं, ऐसे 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 पढ़ाए जाने हैं, इस विषय के बाद ये, इस विषय के बाद ये। तो जो पहले पढ़ाया जाएगा उसको ऊपर लिख लेना और जो बाद में पढ़ाया जाएगा उसको नीचे लिख लेना। बड़ा सुंदर सा और सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, आसानी से सवाल बनेंगे आपके। पहले तो मैं मोबाइल को फ्लाइट मोड मार देता हूं ताकि फालतू के कॉल ना आके हमें और आप दोनों को डिस्टर्ब ना करे। चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहला आज का यहां पर क्या कहता है कि रोहित प्रकाश से लंबा है। आपको क्या करना है कि चलो रोहित है, रोहित, ठीक है, रोहित जो है किससे लंबा है? प्रकाश से लंबा है, तो प्रकाश को नीचे लिख दिए, ठीक। रोहित प्रकाश से लंबा है, रोहित प्रकाश से लंबा है लेकिन संतोष से छोटा है। कौन? ये रोहित। रोहित प्रकाश से लंबा है लेकिन संतोष से छोटा है, तो संतोष को ऊपर लिख देंगे, संतोष से छोटा हो गया। अब संतोष से छोटा ये दोनों हो गया, इसका मतलब है कि नहीं। अब क्या कहता है, इतना तो काम हो गया हमारा। कहता है चंदन शशांक से छोटा है, चंदन शशांक से छोटा है। यहां चंदन और शशांक कहीं नहीं है, अलग लिख लीजिए। चंदन किससे छोटा है? शशांक से छोटा है, शशांक से।
शशांक से छोटा है। अब आगे कहता है शशांक प्रकाश जितना लंबा नहीं है। शशांक जो है ना प्रकाश जितना लंबा नहीं है, यानी प्रकाश से छोटे है है ना। चंदन देखिए शशांक प्रकाश जितना लंबा नहीं है, शशांक क्या है, सॉरी शशांक जो है ना भैया, शशांक प्रकाश जितना लंबा नहीं है, इस शशांक, ठीक, शशांक प्रकाश जितना लंबा नहीं है, यानी शशांक प्रकाश से छोटा ही है प्रकाश से। तो शशांक, शशांक हो गया, और शशांक के नीचे चंदन था तो फिट कर लेते हैं यहाँ चंदन को। क्लियर है, चंदन फिट हो गया। अब अब इससे हमको कोई मतलब नहीं है। कहता है यद, यदि यह सभी अपनी ऊंचाई के अनुसार एक पंक्ति में खड़े हो तो मध्य में कौन होगा? मध्य में कौन होगा भाई? दो गो उधर से छाटिए, दो गो नीचे से छाटिए, प्रकाश है मध्य में, बीच में कौन आ गया? प्रकाश। और प्रकाश कहाँ है भाई? तो प्रकाश यहाँ है, आधे लिखल है, ठीक, प्रकाश ऑप्शन सी में, ऑप्शन सी बिल्कुल सही है इस सवाल का। आइए अगला सवाल पर बढ़ लेते हैं। देखिए सब में ऐसे ही काम करना है। देखिए क्या है दूसरा सवाल अपना है, और ये दूसरा सवाल कहता है कि पांच लोग हैं यहां पर, पांच लोग ए बी सी डी तथा ई अलग अलग लंबाई के हैं, अलग अलग लंबाई के हैं, ठीक है ना, यानी कोई बराबर नहीं है। सवाल कहता है ए केवल डी से लंबा है तथा सी केवल ई से नाटा है, तो लंबाई क्रम में तीसरा कौन है? देखिए कहता है ए केवल डी से लंबा है, अगर पांच लोग हैं, मान लो कुर्सी बना भी देते हैं हम पांच लोग के लिए, आइए एक दो तीन चार पांच, पांच कुर्सियां लगा दिया मैंने। कहता है A B C D E अलग अलग लंबाई के हैं, ए केवल डी से लंबा है, ए केवल डी से लंबा है, ए केवल डी से लंबा है। देख लो कहता है ए जो है ना केवल डी से लंबा है, ए केवल डी से लंबा है। इसका मतलब ये हुआ दोस्तों ए केवल डी से लंबा है, यानी ए के नीचे अब कोई नहीं आएगा, ए के नीचे केवल डी ही आएगा, ए के नीचे केवल डी ही आएगा, क्योंकि इसके नीचे अगर कोई आ जाता तो ए केवल डी से लंबा नहीं रह जाता। केवल डी से लंबा रहने का मतलब सिर्फ और सिर्फ डी से ही लंबा है, तो ए यहां रह जाएगा और केवल डी से लंबा, पांच कुर्सी लगा दिया मैंने। ए केवल डी से लंबा है तथा सी केवल ई से नाटा है, सी केवल ई से नाटा है, सी केवल ई से नाटा है, सी को यहां लिख देंगे, केवल ई से नाटा हो जाएगा। सी अगर यहां रहेगा ना तो एक ही व्यक्ति से नाटा रहेगा, सी केवल ई से नाटा है। अब एक आदमी बच गया, ए हो गया, बी बच गया यहां पर ना, बी को लिख दिया, हो गया खत्म। कहता है क्या लंबाई क्रम में तीसरा कौन है, तो लंबाई क्रम में तीसरा यही तो है बी। ऊपर से आओ चाहे नीचे से जाओ, लंबाई क्रम में तीसरा कौन है, बी, और ऑप्शन बी में है। क्लियर है? आइए, अच्छा ये सब Reasoning ना एक के वीडियो देखिएगा और उसके बाद क्लियर हो गया। आप किताब उठाइएगा, कोई भी बुक उठा के सवाल बनाइएगा, आपका सवाल बनने लगेगा। कहता है रागिनी पुतुल से बड़ी है, गुड़िया मेघा जितनी बड़ी है।
अवंतिका मधु से छोटी है जो मेघा के बराबर है, जबकि पुतुल गुड़िया से बड़ी है, सबसे बड़ी कौन है? देखो यहाँ ना एक बड़ा बेजोड़ चीज है, जो जो लगा हुआ है जबकि लगा रहेगा, ये जो जो लगा हुआ है ई भाषा को समझना बहुत जरूरी होता है, क्योंकि आपको सवाल बनाने आएगा और ये जो वाला जो अगर सिस्टम आप क्लियर नहीं कर पाएंगे तो सवाल आपसे गलत हो जाएगा। आइए सीखिए। कहता है रागिनी पुतुल से बड़ी है, ठीक बात, हम रागिनी को लिख देते हैं, इधर लिखते हैं ताकि ऊपर नीचे किसी को लिखना पड़े तो हम लिख सकें। रागिनी जो है ना, रागिनी है ना, रागिनी किससे बड़ी है भैया? पुतुल से बड़ी है। रागिनी पुतुल से बड़ी है, रागिनी पुतुल से बड़ी है, रागिनी पुतुल से बड़ी है, रागिनी ऊपर हो गई, पुतुल नीचे। गुड़िया मेघा जितनी बड़ी है, गुड़िया मेघा जितनी, गुड़िया मेघा जितनी बड़ी है। अवंतिका मधु से छोटी है जो मेघा के बराबर, जबकि पुतुल गुड़िया से बड़ी है, सबसे बड़ी कौन है? अब यहां एक चीज जानना, गुड़िया मेघा जितनी बड़ी है, यानी गुड़िया जो है, गुड़िया, गुड़िया मेघा जितनी बड़ी है, यानी बराबर में रहेगी गुड़िया और मेघा, गुड़िया और मेघा क्या रहेगी? बराबर में रहेगी। गुड़िया मेघा जितनी बड़ी है। अवंतिका मधु से छोटी है, अवंतिका मधु से छोटी है जो मेघा के बराबर है। अब बताइए मेघा के बराबर कौन है? मेघा के बराबर कौन है? तो यहां आइए, मेघा के बराबर यहां तक हुआ ना, तो बराबर है मेघा के बराबर, जो मेघा के बराबर है, जो जो यहां लगा हुआ है ना, जो मेघा के बराबर है, तो जो से पीछे लौट के जाइए और मेघा के बराबर कौन है ये मिल जाएगा आपको। कहता है मेघा के बराबर है, तो मेघा के बराबर कौन? एक सेकेंड, आइए यहां पर देखिए, मेघा जो मेघा के बराबर है, तब मेघा के बराबर कौन है? इसके पीछे लौट के आइए, जिसका नाम पहले आएगा वही, यानी मेघा के बराबर कौन? तो मधु मिला, तो मेघा के बराबर मधु, मेघा के बराबर कौन? मधु। कहता है कि मधु से छोटी है, यहां अवंतिका मधु से छोटी है जो मेघा के बराबर है, यानी मेघा के बराबर मधु रहेगी। मेघा के बराबर कौन रहेगी? मधु रहेगी। और सवाल क्या कहा था सुन लीजिए कि अवंतिका मधु से छोटी है, अवंतिका मधु से छोटी है, यहां अवंतिका हो जाएगी, अवंतिका।
ठीक है, अवंतिका मधु से छोटी हो जाएगी। अब कहता है जबकि पुतुल गुड़िया से बड़ी है, पुतुल क्या है? गुड़िया से बड़ी है। अब इसको सेट करो, पुतुल गुड़िया से बड़ी, यानी घिस, इसको घसका के यहां लिख देंगे क्योंकि ये तो बराबर में रहेगा ना। कहता है कि पुतुल गुड़िया से बड़ी है, देखो पुतुल यहां लिख देते हैं, पुतुल हो गई, ये पुतुल गुड़िया से बड़ी। अब पुतुल के ऊपर कौन थी? रागिनी थी। बहुत जबरदस्त सवाल था ये, बस हो गया, यानी कि सब सेट हो गया। अब कहता है सबसे बड़ी कौन है, ध्यान देना, रागिनी, रागिनी के नीचे पुतुल, पुतुल के नीचे गुड़िया, गुड़िया मेघा मधु एक बराबर है, जबकि मधु से नीचे अवंतिका है। सवाल यह पूछता कि सबसे छोटी कौन, तो कहते अवंतिका, और सवाल यह पूछ रहा है कि सबसे बड़ी कौन, तो रागिनी। बस आपका सवाल का जवाब हो गया। कहता है सबसे बड़ी कौन है, तो भैया सबसे बड़ी है रागिनी, और वो है ऑप्शन डी में। क्लियर है? बहुत स्पष्ट होगा, मुझे उम्मीद है कि कहीं कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा इस सवाल में। आइए बढ़ते हैं अगले सवाल पर, जरा देखिए, गौर करिएगा। अगला चौथा, चौथा क्या कहता है? संदेश आदेश से भारी है। संदेश जो है ना आदेश से भारी है, लेकिन उतना भारी नहीं है जितना कि जय है। आदेश अमित से भारी है, सुमित संदेश से भारी है, लेकिन जय से हल्का है। इनमें सबसे हल्का कौन है? इनमें सबसे हल्का कौन है? मुझे उम्मीद है बड़ा आसानी से आप इसे बना देंगे। देखिए ना, संदेश आदेश से भारी है, लिख देंगे कि संदेश जो है, संदेश, संदेश किससे भारी है? आदेश से। संदेश आदेश से भारी है, लेकिन उतना भारी नहीं है जितना कि जय है। कहता है कि संदेश जो है ना आदेश से तो भारी है, लेकिन उतना भारी नहीं है जितना कि जय है। इस संदेश जो है आदेश से तो भारी है, लेकिन उतना भारी नहीं है जितना कि जय है। यानी जय से हल्के है संदेशवा, है ना। यानी संदेश जो है आदेश से भारी है, लेकिन जय से भारी नहीं है, तो जय ऊपर हो गया। अब सवाल क्या कहता है, आदेश अमित से भारी है, आदेश अमित से भारी है, आदेश जो है ना अमित से भारी है, तो अमित को नीचे लिख दीजिए, जो हल्का वाला है उसको नीचे लिख दीजिए, भारी वाला को ऊपर लिख लीजिए, हो गया। कहता है कि अमित से आदेश अमित से भारी नहीं है, सॉरी आदेश अमित से भारी है, आदेश अमित से भारी है, इतना बात हो गया। अब सुमित संदेश से भारी है, सुमित संदेश से भारी है, लेकिन जय से हल्का है। देखो यहां बात क्या बना, कहता है सुमित जो है ना, सुमित संदेश से भारी, संदेश से भारी, लेकिन जय से हल्का है, लेकिन जय से हल्का है। सुमित संदेश से भारी और जय से हल्का, यानी संदेशवा देखो संदेश और जय के बीच में घुसिया जाएगा कौन? समी, सुमित, सुमित। सुनो यहाँ पर, इसको यहाँ करो कि जय को थोड़ा सा ऊपर लिख दिया, जय को थोड़ा सा ऊपर लिख दिया। और कहता है कि सुमित जो है, सुमित जो है संदेश से भारी और जय से हल्का है, जय से हल्का है, ठीक है। अब देखिए वो जो बात था कि जय से हल्का संदेश, तो जय से हल्का तो अभी भी संदेश है, ठीक है ना। अब सवाल कहता है इनमें सबसे हल्का कौन है? सबसे हल्का तो नीचे वाला है अमित, और अमित है ऑप्शन सी है। क्लियर? चलिए आगे बढ़ जाइए जरा, अगला देखिए, अगला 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 देखिए, अब हम अगला पचमा करेंगे फिर छठा, ठीक ना। तो पचमा सवाल आते हैं। पचमा सवाल क्या कहता है? करिश्मा काजल की अपेक्षा लंबी है, काजल विमल की अपेक्षा लंबी है, अंकिता काजल तथा विमल की अपेक्षा लंबी है, सबसे लंबी कौन है? आप शॉर्टकट ऐसे भी लिख सकते हैं, करिश्मा काजल नहीं, क क से लिखिएगा गड़बड़ाई जाएगा, दोनों क से। करिश्मा काजल की अपेक्षा लंबी है। देखो करिश्मा जो है, करिश्मा, करिश्मा क्या है? काजल की अपेक्षा लंबी है, तो काजल लिख दिए, और काजल की अपेक्षा लंबी हो गई करिश्मा, करिश्मा काजल की अपेक्षा लंबी है, इतना बात हो गया। अब काजल विमल की अपेक्षा लंबी है, काजल विमल के अपेक्षा लंबी है, यानी विमल से लंबी हो गई काजल। कहता है अंकिता काजल तथा विमल की अपेक्षा लंबी है, अंकिता काजल और विमल से लंबी है, अंकिता काजल और विमल से लंबी है। इसका मतलब देखो अब करिश्मा को थोड़ा ऊपर घसकाना होगा, और देखो करिश्मा को थोड़ा ऊपर घसका देंगे, इससे बात बन जाएगा। क्या कहता है? कहता है, कहता है कि अंकिता काजल तथा विमल की अपेक्षा लंबी है, काजल और विमल से लंबी कौन है? अंकिता। तो अंकिता को यहां लिख दिए, ठीक है ना। और करिश्मा से दोनों छोटी ही थी तो नीचे है, कोई दिक्कत नहीं है। अब कहता है सबसे लंबी कौन है इसमें? तो सबसे लंबी करिश्मा कहिएगा। करिश्मा कहाँ है? ऑप्शन ए में है, कोई दिक्कत ना ना। चलो अगला सवाल आ जाओ। अगला अगला सवाल थोड़ा सा अलग टाइप का है भैया। अलग टाइप का क्या है ये जरा देख लो। ऐसे सवाल में लोग गड़बड़ा जाते हैं। कहता क्या है कि बी ए से दुगना बड़ा है लेकिन एफ से दुगना छोटा है, सी ए से आधी उम्र का है लेकिन डी से दुगना बड़ा है, सबसे बड़ा तथा सबसे छोटा कौन सा जोड़ा है, है ना। तो देखिए इसमें दुगना बड़ा आधा छोटा ऐसे कह देगा, आधा दुगना तिगुना, है ना। तो इसमें क्या करना है, कहता है बी ए से दुगना बड़ा है। देखो बी जो है ना यहाँ लिख लिया, बी ए से दुगना बड़ा है, यहाँ ऐसे करके आ दो लिख दिए, ऐसे समझ गए, ए से दुगना बड़ा है बी, बी ए से दुगना बड़ा है लेकिन एफ से दुगना छोटा है, बी जो है एफ से दुगना छोटा भी है, दुगना छोटा नीचे की तरफ है ना, दुगना छोटा भी है। अब कहता सी ए से आधी उम्र का है, लो सी ए से आधी उम्र का है, सी जो है ना ए से आधे उम्र के है, सी ए से आधा उम्र के है, सी ए से आधा उम्र के है। आगे कहता है लेकिन डी से दुगना बड़ा है, सी जो है डी से दुगना बड़ा है, सी डी को नीचे लिखना है, सी जो है डी से दुगना बड़ा है। सबसे बड़ा तथा सबसे छोटा कौन सा जोड़ा है, तो सबसे बड़ा एफ और सबसे छोटा D, F D, F D, F D, option A. Clear. अच्छा ये हम इसलिए लिखे हैं ना कि कोई बराबर बराबर रहता है तो दुगना और एक दुगना या तिगुना, ऐसे में आपको पता चल जाएगा कि कौन बड़ा कौन छोटा है। जैसे मान लीजिए कि ए से दुगना बड़ा बी है, ए से दुगना बड़ा बी है और ए से तिगुना, ए से तिगुना सी है, तो आपको पता चल गया तिगुना बड़ा सी है तो सी सबसे ऊपर और तब बी रहेगा और नीचे में ए रहेगा, इसीलिए हमने जानबूझ के ऐसा लिखा था, ठीक है ना। तो मुझे उम्मीद है कि ऐसा सवाल अब आपसे नहीं छूटा। ये टॉपिक खत्म, आराम से आप बना लीजिएगा। और हल्का भारी भी कहेगा तब भी, अच्छा चाहे पांच विषय पढ़ावे वाला कहेगा कि Reasoning है, मैथ है, साइंस है, और मान लीजिए कि भूगोल ज्योग्राफी कुछ कुछ कह देगा, तो उसमें कहेगा कि Reasoning मैथ से पहले पढ़ाया गया, तो Reasoning को ऊपर लिख देना, मैथ को नीचे लिख देना, ऐसे करके बना लीजिएगा सवाल। अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और हाँ कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर इस चैनल पर आप नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए और ऑल नोटिफिकेशन पर सेट कर लीजिएगा बेल आइकन को, ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करते हैं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा। और सुबह के 10 बजे Reasoning और शाम के 5 बजे मैथ की वीडियो आपको मिलेगी। हम मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। Thank you, best of luck.